हेलो हेलो गाइस, तो आपने अगर job market एंट्री लेने की कोशिश की है पिछले करीब एक डेढ़ साल में तो काफ़ी धक्के खाने को मिल गए होंगे। आपको समझ में आ ही गया होगा कि ये वाला जो job market है it's now very very tough and कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हो रही है इस मार्केट में। एंड जो डेवलप्ड कंट्रीज़ का job market है उसका नेट इफेक्ट हमारे ऊपर भी कैसा आ रहा है, डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर कैसा आ रहा है, उस दो तीन पॉइंटर्स के बारे में I wanted to talk. And it's it's very hard, but क्या चीज़ें चल रही है मार्केट में थोड़ा सा अगर आपको पता होगा तो आप अपने चांसेस बेटर कर सकते हो। When you are applying for jobs, भले ही आप जॉब स्विच का सोच रहे हैं, सो आपके पास experience है, भले ही आप बिल्कुल कॉलेज से ग्रेजुएट हो रहे हैं, दोनों ही ग्रुप्स में बहुत मुश्किल हो रहा है। सो फ्रेशर्स जिनको हम बोलते हैं, फ्रेशर्स को भी मुश्किल हो रहा है एंड एक्सपीरियंस लोगों को भी काफ़ी मुश्किल हो रहा है। विद ले ऑफ्स भी चल रहे हैं एंड रिस्पॉन्सेज भी नहीं आ रहे। तो एग्जैक्टली मार्केट में क्या चल रहा है वो देख लेते हैं। uh, क्या ये डिग्रियों की प्रॉब्लम है? तो are degrees not enough, right? बहुत सारी डिग्रियां हैं, specially let let's talk about tech degrees for example. बहुत सारी डिग्रियां, भले ही वो टेक डिग्री है, not necessarily it prepares you very well for actually doing the job. And ये आप कंसिस्टेंटली मार्केट में देखोगे, ये ओपिनियन रहता ही रहता है, या ये स्टेट का economy है, सो सब चीज़ें मिला के ना थोड़ा सा मुश्किल करता है। एंड इसमें अगर आप वैसे नंबर्स देखो तो लोग हंड्रेड्स ऑफ जॉब्स में अप्लाई कर रहे हैं एंड उसमें से बेयरली एक दो रिस्पॉन्स आ रहे हैं। एंड अगर आप इवन Linkedin पे जाओ या जॉब प्लेटफॉर्म पे जाओ, स्पेसिफिकली अगर आप Linkedin पे जाओ तो आप देखोगे कि यार Linkedin में ना तीन से चार घंटे में ही, इंडिया वाले जॉब्स में तीन से चार घंटे में आपको हंड्रेड्स ऑफ रिस्पॉन्सेज दिख जाएंगे। बाहर के जॉब्स में भी सिमिलर होता है, depending on the country of course, and वो ऑन साइट है, रिमोट है, आप थोड़ा सा घूमोगे तो आपको पता लगेगा कि hundreds and hundreds of responses आ रहे हैं। तो दो तीन इंटरेस्टिंग चीज़ें हो रही हैं। मैं जब अभी रिसर्च करा तो मैंने कुछ नोट्स यहाँ पे लिए हैं on what is happening in the market. Number one, काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट जो हो रहा है वो है कि बहुत सारी कंपनियां ना रिस्पॉन्सेज को कलेक्ट कर रही हैं, उनके पास अभी औकात नहीं है to actually hire people and things are very tough. तो दो तरीकों से वो दो रीजंस की वजह से वो कलेक्ट कर रहे हैं इतने सारे रिस्पॉन्सेज। एक तो है कि जस्ट कलेक्ट कर लो, जब जरूरत पड़ेगा तब पड़ेगा, कुछ ओपन करके दिखाना है कि हाँ चलो ठीक है हायरिंग चल रही है। एंड ये चलो ठीक है हायरिंग चल रही है वाला जो पॉइंट है ना, ये दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ को दिखाना। बहुत सारी जो मिड साइज बड़ी साइज कंपनियां हैं, एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ को दिखाना कि यार हमारी कंपनी की हेल्थ ठीक है भाई, हमको छोड़ के मत जाना तुम, क्यों, और कंपनी की हेल्थ ठीक नहीं है, बट वहाँ दिखा रहे हैं, हायर किसी को नहीं कर रहे, उनको ज़रूर दिख रहा है कि यार इतनी सारी हायरिंग हो रही है, इतनी पोजीशंस ओपन है, इतनी पोजीशंस ओपन है। तो इंटरनली दिखाने के लिए, भले वो इन्वेस्टर्स को दिखाने का हो, भले जगह जगह पे दिखाने का हो, तो एक फेक हेल्थ वाला एक पॉइंट मुझे काफ़ी कॉमन नज़र आया जो काफ़ी सारे लोग बात कर रहे हैं, which I found was very interesting. दूसरा जो बहुत बड़ा पार्ट अभी आ रहा है, अभी की पूरी सिचुएशन में जब आया है, आई आई थिंक पॉइंट बीइंग कि सिर्फ economy पीछे नहीं आई है, बट कंपनियों ने भी 2019, 2020 के आसपास बहुत ज़्यादा ओवर हायरिंग की है। अब बहुत सारी कंपनियों में देखोगे डेवलपर्स के साथ बहुत क्लियर uh, केस आपको देखने को मिलेगा because fortunately I work with a lot of developers and मेरा पूरा का पूरा जो मार्केटिंग का experience है वो उस तरफ ही है, like tech SaaS product for developers. तो I am deep into that market right now and I I I see this and I hear this consistently. अगर मैं और जब मैं मार्केट रिसर्च भी कर रहा था तो मैं काफ़ी सारे डेवलपर से बात कर रहा था इनिशियली जब मैंने जॉब भी स्टार्ट किया था मेरा करंट वाला, and I got to know कि यार 2019-20 में ना अगर आपको आपके पास एक टूटा फूटा सा कोई प्रोजेक्ट होता था आपके पोर्टफोलियो में तो आपको जॉब्स का अपॉर्चुनिटी मिल जाता था, आपको इंटरव्यू मिल जाता था, इंटरव्यू में आप फिर अपना दिखा सकते हो। अब प्रॉब्लम ये है कि इंटरव्यू तक बंदा पहुंचता ही नहीं है, even after having great projects, open source contributions and ये सारी चीज़ें, because again seniors को निकाल दिया है, जूनियर्स को मिल नहीं रहा है, जूनियर्स की जगह सीनियर्स ले रहे हैं, ऊपर वाले वीपी लोग सीनियर्स की जगह पे आ गए हैं, तो जो बेचारे नए फ्रेशर लोग हैं उनको experience ही नहीं मिल पा रहा है। और आप बहुत सारी एंट्री लेवल जॉब्स में इसलिए देखोगे कि एंट्री लेवल हाँ फ्रेशर जॉब्स में दो दो साल का experience मांगा जा रहा है। तो अनटिल अनलेस आप अपने कॉलेज के टाइम पे, this is one of the tips, until unless आप अपने कॉलेज के टाइम से एक दो साल तीन साल का कुछ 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 करते आ रहे हो, it's going to be very tough as you get out of your college to actually get opportunities in this market, at least आधा एक साल और, right? That's what is is looking at it. Now another point very interesting is unicorn employee का concept मुझे नजर आया। अब unicorn employee का concept क्या है? So जैसे unicorn कंपनियां होती हैं एकदम टॉप टियर कंपनी, ऐसी टॉप टियर एम्प्लॉय। तो एक ऐसा एम्प्लॉय जिसके पास डिग्री भी बहुत तगड़ी है, कंप्यूटर साइंस और इस तरह की एकदम तगड़ी डिग्री, मास्टर्स वास्टर्स भी लेके बैठा है, एक ऐसा एम्प्लॉय जो उस डिग्री होने के बाद ओपन सोर्स भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, वॉलंटियर भी कर रहा है, उसके पास दो तीन साल का experience भी है, हॉबीज भी कर लेता है, साइड प्रोजेक्ट्स भी उसने तगड़े तगड़े बना रखे हैं। सो यूनिकॉर्न एम्प्लॉय एग्जिस्ट करता है क्या आपको लगता है? बेयरली, मुश्किल से, और वो बहुत आगे के experience में जाके शायद किसी को टाइम मिलता होगा ये सब चीज़ें करने का। एंड दैट्स द प्रॉब्लम कि अब क्या हो रहा है, कंपनियां को ये भी लग रहा है कि यार इतने सारे लोग फायर हो रहे हैं, कोई तो अच्छा एम्प्लॉय होगा। तो पहले क्या होता था, पहले बंदा एक, जब मैं भी जब हायरिंग करता था तो हम पाँच छः लोगों को इंटरव्यू कर लिया, मान लो पचास साठ रिस्पॉन्स आ गए, पाँच छः लोगों को इंटरव्यू कर लिया, वो पाँच छः में से ना निकल जाता था। अब क्या हो रहा है, अब मैं दस बीस इंटरव्यू कर लूँ ना, मुझे दो या तीन लोग बहुत पसंद आएंगे तो भी मैं बोलूँगा हम्म क्या मार्केट में इससे बेटर कोई है, क्या मार्केट में इस इंसान से बेटर कोई है जो मुझे ऑलरेडी बहुत पसंद आ गया है? क्यों? क्योंकि इतने सारों की नौकरियां गई हैं, थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, देख लेता हूँ क्या हो रहा है। और फिर उसके बीच में एआई और ये सब ऑटोमेटेड टेस्ट्स और ये सब के बीच में पूरा का पूरा जो पाइपलाइन है हायरिंग का वो भी लंबा हो गया, तो उसमें से खुद भी बहुत सारे लोग निकल ही जाते हैं, जो बचे बचाए होते हैं वो बेचारे फिर आके ऐसे अटक जाते हैं। तो अब आने वाले टाइम में क्या एक्सपेक्टेड है ना, आप क्या कर सकते हो? कपल ऑफ थिंग्स।
One, projects and actual internship की तरफ अगर आप पुश कर सको, स्पेशली अगर आप फ्रेशर हो, तो that's going to be extremely extremely beneficial. Internships can usually internships have a very very big potential अगर आप बहुत अच्छा काम करते हो to convert into a PPO. PPO might not be the best offer that you get, but again आज की मार्केट में great great potential there. Number two is, uh, आप यूएस के फेड का अभी देखो, रिसेंट मीटिंग हुई है एंड उसमें इंटरेस्ट रेट उन्होंने अब कम करने स्टार्ट किया है, लाइक एज इन काटना स्टार्ट किया है, तो अब इकोनॉमी को बूस्ट करना स्टार्ट किया है थोड़ा थोड़ा करके। And over the next year उनका प्लान अभी के लिए तो वैसा ही है कि इकोनॉमी को बूस्ट करते रहेंगे, तो वहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा शायद रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। But usually from these efforts to actual real world economic effect हमको छः महीने से एक साल का डिले देखने को मिलता है। So whatever they are doing today, we are actually going to see those net effects possibly mid 2025 के बाद। सो, थोड़ा सा आपको पुश करना पड़ेगा, थोड़े से साइड प्रोजेक्ट्स स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, अपने स्किल्स इंप्रूव कर सकते हो, अपना कम्युनिकेशन इंप्रूव कर सकते हो तब तक। बट एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आई थिंक अभी भी पोटेंशियल बहुत सारे लोग मिस कर रहे हैं, which is LinkedIn. LinkedIn has a ton of potential and as I get a lot of responses whenever I am hiring, भले मैं इंटर्न्स के लिए हायर कर रहे हैं हम लोग, अ, या हम फुल टाइम एम्प्लॉयज़ के लिए किसी के लिए हायर करें, one of the consistent things that I see is कि लोगों का Linkedin प्रोफाइल पूरा नहीं है, उनका Linkedin प्रोफाइल तैयार नहीं है। एंड नॉट जस्ट दैट, आप खुद क्यों जाना है आपने नौकरियाँ लेने, नौकरी देने वालों को आने दो आपके पास, वो कैसे पॉसिबल होगा? वो तब होगा जब आप Linkedin पे थोड़ा एक्टिव हो जाओगे। एंड Linkedin पे इन्फ्लुएंसर बनने की बात नहीं कर रहा हूँ, just sharing what you are learning regularly, या सिर्फ सर्टिफिकेट नहीं पोस्ट करो आप। अब वो जब सर्टिफिकेट के अंदर के कोर्स पे जब आप काम कर रहे हो, आप कुछ प्रोजेक्ट बना रहे हो, वो प्रोजेक्ट को शेयर कर दो, वो प्रोजेक्ट की जो पूरी की पूरी प्रोग्रेस है उसको आप रेगुलरली शेयर कर सकते हो Linkedin पे। So I am not asking you to become an influencer, I am asking you to communicate what you are doing so that लोगों के सामने आपका मटेरियल आए एंड आप लोगों के सर्च में आओ, आप उनकी आँखों के सामने आओ, राइट? टॉप ऑफ माइंड बोलते हैं उसमें। एंड मार्केटिंग में बहुत कॉमन चीज़ है जिसको ब्रांड रिकॉल बोलते हैं। In this case it's going to be person recall. If you are on top of mind, तो कोई रिक्रूटर को जब आएगा कि यार हम अब रिक्रूटर को कंपनी वाले बोलेंगे कि यार चलो एक कोई फ्रंट एंड इंजीनियर देख लो या कोई एक प्रोडक्ट मार्केटिंग मैनेजर देख लो, बट अब वो रिक्रूटर सबसे पहले before they make a post उसके दिमाग अरे यार ये बंदा तो रेगुलरली पोस्ट करता आ रहा है या ये बंदी तो रेगुलरली पोस्ट करती आ रही है इस चीज़ के बारे में, maybe let's let's see अगर उनके qualifications मैच होती हैं तो they will come to your profile because उनको याद होगा, उनको दिखेगा। They will come to your profile, they check if your qualifications match, they will reach out. Additionally जब वो अपने फिर पोर्टल पे, Linkedin का जो रिक्रूटर्स का पोर्टल है उस पर सर्च करेंगे तो आपका प्रोफाइल तभी शो होगा जब आपके सारे सिग्नल्स पूरे हो रहे होंगे, आपका Linkedin के प्रोफाइल का एसईओ पूरा हो रहा होगा, यानी कि आप जिस फील्ड में हैं वो फील्ड रिलेटेड सारे कीवर्ड्स वहाँ पे टैग्ड होंगे या नहीं होंगे। And to be honest over the last whatever six nine months I gotten at least a couple of inbound job offers and वही फ़र्क है कि जब जब मैं Linkedin पे एक्टिव रहा हूँ वो हुआ है। And same thing happens regularly. So you can make sure that you are active on Linkedin, you are building your skills and you're building your skills half in public. पूरा पब्लिक करने की जरूरत नहीं है, मतलब एकदम टिपिकल इन्फ्लुएंसर स्टाइल वैसा करने की जरूरत नहीं है। Just talk about what you're building and it can make a big difference. So these are the few things, few reasons कि क्या अभी क्यों मुश्किल हो रहा है। आपके क्या थॉट्स है इसके बारे में, आपको किस तरह की मुश्किल आ रही है, कितनी एप्लीकेशंस के बीच में आपको कितना इंटरव्यूज मिल रहा है, मुझे नीचे कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा। Video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब नहीं है चैनल पे सब्सक्राइब भी कर देना। मैं आपको मिलता हूँ अगले Video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।